लड़का अपनी दुकान पर बैठा था।
बैगन।
एक भाभी आई और बोली, भैया नाइटी दिखा दो जिसको पहनते ही मेरे पति का पानी निकल जाए। लड़का बोला, भाभी जी सिर्फ पति का पानी निकलवाना है या पड़ोसियों का भी? एक भिखारी ने आवाज लगाई, बाबूजी रोटी मिलेगी क्या?
बैगन।
घर के अंदर से आवाज आई, बीवी घर पर नहीं है। भिखारी बोला, भोसड़ी के रोटी मांगा है, चूत नहीं। जज बोला, जब पड़ोसी तुम्हारी पत्नी को पेल रहा था तो तुमने पत्नी को ही गोली क्यों मारा? आदमी बोला, जज साहब क्या ये ठीक होता कि मैं हर महीने एक नए आदमी को गोली मारता?
माय के चोदो,
शादी के बाद साली पहली बार दीदी के घर गई।
बैगन।
रात को जब सब सो रहे थे तो साली जोर जोर से रोने लगी। दीदी ने पूछा, क्या हुआ? साली बोली, जीजा जी मुझे पेलने के बाद कहते हैं जितने दिन यहां रहोगी तुम्हें रोज देना पड़ेगा।
माय के चोदो।
काम वाली अपने मालिक से बोली, साहब मुझे दो हजार अर्जेंट चाहिए, आप अगले महीने ले लेना। मालिक बोला, दो हजार ले लो लेकिन अभी दे दो।